ठंडा ठंडा refreshing आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ gulab shrabat. Gulab shrabat, flavored milk, इसे आप कुछ भी कहिए, लेकिन आप इसे try ज़रूर कीजिए। हेल्दी है, टेस्टी है, पीकर आपको मज़ा आ जाएगा। तो चलिए फिर शुरू करते हैं। सबसे पहले कस्टर्ड का एक घोल तैयार करेंगे। एक चम्मच कस्टर्ड लेना है और इसमें वन फोर्थ कप यानी एक चौथाई कप ठंडा दूध मिलाएंगे। अच्छे से मिक्स करेंगे इसे। याद रखिएगा कस्टर्ड में गुठलियाँ नहीं होनी चाहिए, यानी कि एकदम बढ़िया स्मूथ इसका घोल बनकर तैयार होना चाहिए। जैसे ये हो जाएगा इसे हम साइड में रख देंगे। अब हम यहाँ ब्लेंडिंग जार में लेंगे आठ से दस बादाम, आठ से दस काजू और इसके साथ ही चार हमने डेट्स लिए हैं, इनके सीड्स हमने निकाल दिए हैं। इन सारी चीज़ों को एक घंटे के लिए मैंने पानी में भिगो दिया था। बादाम का स्किन हमने निकाल दिया है। वन फोर्थ कप यहाँ हमने दूध ले लिया है और अच्छे से हम इसे पीस कर इसका एक स्मूथ पेस्ट बना लेंगे। तो ये देखिए इसका जो पेस्ट है वो बनकर बढ़िया तरीके से तैयार हो गया है। इस पेस्ट को भी अब हम साइड में रख देंगे और आगे बढ़ते हैं, दूध गरम करते हैं। आधा लीटर दूध लिया है मैंने, आप जितना बना रहे हैं उस हिसाब से आप दूध ले सकते हैं। हाई फ्लेम पर सबसे पहले हम दूध में उबाल आने देंगे, यानी दूध को हम बॉईल करेंगे। जैसे ही दूध में उबाल आ जाएगा एक बार इसे अच्छे से और चला लेंगे। फ्लेम को अब हम मीडियम पर कर देंगे और मीडियम फ्लेम पर ही जो पेस्ट हमने तैयार किया था काजू बादाम और डेट्स का, वो इसमें हम अच्छे से डाल देंगे, बढ़िया तरीके से इसे मिक्स कर देंगे। अब हमें कुछ भी नहीं करना है, इंतज़ार करना है पाँच मिनट का। पाँच मिनट तक हमने इसे मीडियम फ्लेम पर अच्छे से पकने देना है ताकि जो फ्लेवर्स है काजू का, बादाम का, डेट्स का, वो इसके अंदर आ जाए। तो पाँच मिनट में बीच-बीच में एक दो बार चलाते रहिए और पाँच मिनट तक इसे अच्छे से पकने दीजिए। पाँच मिनट के बाद हम इसमें डालेंगे एक चम्मच इलायची का पाउडर, थोड़े से कटे हुए बादाम, तीन चार बादाम मैंने छोटे-छोटे काट कर ले लिए, साथ ही कस्टर्ड का मिक्सचर एक बार और अच्छे से मिक्स कीजिए क्योंकि ये नीचे बैठ जाता है। और उसके बाद इसे डालिए और फटाफट से चलाइए, वरना जो कस्टर्ड है वो नीचे जम जाएगा, लम्प्स बन जाएंगे, गुठलियाँ बन जाएंगी। दो मिनट हम इसे और पकाएंगे और दो मिनट बढ़िया तरीके से इसे पकाने के बाद हम फ्लेम को बंद कर देंगे। हमारा जो flavored milk है वो बनकर बढ़िया से तैयार है। पूरी तरीके से हम इसे ठंडा होने देंगे और जब ये पूरी तरीके से ठंडा हो जाएगा तब हम इसमें रोज़ सिरप मिलाएंगे। रोज़ सिरप जितना आपको पसंद है उस हिसाब से आप मिलाइए और अच्छे से इसे मिक्स कीजिए।
अगर आपको ऐसा लगे ठंडा होने के बाद कि मिक्सचर गाढ़ा हो गया है तो टेंशन मत लीजिएगा, मिक्सी में एक बार उसे चला लीजिएगा तो ये इसकी जो कंसिस्टेंसी है नॉर्मल हो जाएगी। इसे फ्रिज में रखा हमने, बढ़िया से ठंडा किया और उसके बाद ठंडा ठंडा हम इसे सर्व कर रहे हैं। ऊपर से गार्निश कर रही हूँ मैं थोड़े से कटे हुए पिस्ता और गुलाब की पत्तियों के साथ में। तो लीजिए बढ़िया सा ठंडा ठंडा gulab shrabat बनकर तैयार है। कैसी लगी है आपको रेसिपी कमेंट करके ज़रूर से बताइएगा। वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। जल्द ही मिलेंगे हम अगली रेसिपी के साथ में, तब तक के लिए बाय बाय।